तो दोस्तों कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं कि जहां भी होंगे अच्छे से और ठीक ठाक होंगे। तो चलिए हम आज इस वीडियो में जानेंगे वैक्सीन के रिगार्डिंग। जो लोग भी कमेंट करते हैं कि भाई हम इंडिया में दो वैक्सीन लगाए हैं, एक वैक्सीन लगाए हैं, उसके बारे में। और ये जो नया नियम आया है कि सऊदी अरब अब जो लोग जाएंगे उनका तवक्कलना जो है स्टेटस चेक किया जाएगा, कितने दिन बाद चेक किया जाएगा, क्या नियम है, क्या तरीका है, अगर आपको जानना है तो वीडियो को शुरू से अंत तक ज़रूर देखें। तो पहले हम यहाँ पे आपको ये बता देते हैं कि जब आप इंडिया से सऊदी अरब के लिए निकलते हैं, कोई सा भी वीज़ा में जाते हैं तो क्या होता है ये पहले बता देता हूँ। तो आप क्या करते हैं, टिकट लेते हैं, आपका वीज़ा लगता है, लेकिन एक और चीज़ होता है पीसीआर टेस्ट। क्यों होता है? क्योंकि आपको कोई कोरोना है या नहीं है। ओके, ये हो गया। लेकिन एक और चीज़ होता है जिसका नाम है मुकीम पोर्टल पे आप रजिस्ट्रेशन कर देते हैं। रजिस्ट्रेशन आप करते हैं मतलब कि आप तीन दिन पहले, बहत्तर घंटा पहले आपको रजिस्ट्रेशन करने के लिए बोलता है सऊदी गवर्नमेंट, ठीक है। रजिस्ट्रेशन जो आप करते हैं तो उसी से वो सऊदी गवर्नमेंट पता लगा लेता है कि भैया आप कहाँ से आ रहे हैं, कौन सा देश से आ रहे हैं, कितना डोज वैक्सीन लगाए हैं, लगाए हैं या फिर नहीं लगाए हैं। तो जब आप सऊदी अरब में पहुंच जाएंगे और मान लीजिए कि आप वैक्सीन नहीं लगाए हैं एक भी डोज, तो आपको वहाँ पे जो है सऊदी अरब में वैक्सीन लगा लगाना ही होगा, क्योंकि आपका तवक्कलना, देखिए इंडिया से जब निकलेंगे तो वहाँ नंबर लेंगे, नंबर लेंगे तो आपका एकामा बनेगा और एकामा ही वहाँ का मेन होता है। एक ही चीज़ जो आपको एयरपोर्ट पे फ़ोटो खींचेगा वही हर एक चीज़ में वही फ़ोटो होता है। तो वही तवक्कलना से, वही तवक्कलना अगर आपके पास मोबाइल में रहेगा तो ठीक, अगर आपका स्टेटस सही बताएगा तो आपको हर एक जगह आपको जाने जाने दिया जाएगा। लेकिन अगर आपने मान लीजिए कि इंडिया में दो वैक्सीन लगवा लिए हैं तो सऊदी गवर्नमेंट को कैसे पता लगेगा? तो जब आप मुकीम पोर्टल पे जो रजिस्ट्रेशन करते हैं बहत्तर घंटा पहले, तो आप सर्टिफिकेट तो अपलोड करते हैं, तो उसी में पता लग जाता है सऊदी गवर्नमेंट को कि भाई ये जो वैक्सीन का सर्टिफिकेट ये ओरिजिनल है या नहीं। तो चलिए ओरिजिनल है, दवा तो दवा ही है, मतलब वैक्सीन तो दोनों एक ही है। यही है कि इंडिया में अगर दो वैक्सीन लगाए हैं और सऊदी अरब आप पहुंचते हैं तो आपको आठ महीना हो जाएगा। यह नया नियम आया है वो मैं बता रहा हूँ। या फिर आप बहुत ऐसे लोग हैं जो भाई पहुँच गए हैं, वहाँ से कमेंट करते हैं, तो उनको भी बता देता हूँ, अगर आप पहुँच गए हैं ठीक ठाक है, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन यह है कि आप इंडिया में दोनों वैक्सीन लगा ली हैं तो आपको सऊदी अरब में लगेगा ही लगेगा। कब से लगेगा? तो ऑटोमेटिक आपका तवक्कलना में जो है स्टेटस चेक होने लग जाएगा। अगर आपने दोनों वैक्सीन लगवा लिए हैं तो आठ महीना अगर आपका हो गया होगा या फिर होने वाला है तो आठ महीना के बाद एक लगा जाए, बूस्टर डोज बोलते हैं उसको। तो अभी तो लग रहा है, बुजुर्ग लोग को लग रहा है, लेकिन एक फरवरी से हर एक आदमी को मतलब कि लगना शुरू हो जाएगा। तो इंडिया में भी हो सकता है कि इंडिया में भी अभी बातचीत हो ही रहा है, लेकिन अभी तक दूसरा डोज तो बहुत ऐसे लोग हैं जिनको लगा ही नहीं है। तो तीसरा डोज भी यहाँ भी लगने जाए तो ये सब चक्कर ही ख़त्म हो जाएगा, वहाँ पे आपको लगेगा ही नहीं सऊदी अरब में। और यहाँ पे हम बात करें फ़्लाइट्स के रिगार्डिंग, वीज़ा के रिगार्डिंग, तो भाई मीटिंग तो चल ही रहा है। इंडिया गवर्नमेंट के बारे में बात करें तो आप लोगों को पता ही है कि एक दिसंबर से direct international flight Saudi government ने तो खोल ही दिया है, लेकिन इंडिया गवर्नमेंट ने अभी तक कोई भी जो है अनाउंसमेंट नहीं किया है कि कब फ्लाइट खोला जाएगा। लेकिन जो है मीटिंग हो रहा है अभी भी इंडिया से और तीस कंट्री के लिए फ़्लाइट चालू है। पहले अट्ठाईस कंट्री का था, फिर से दो कंट्री के लिए फ़्लाइट खोला है। लेकिन मीटिंग हो रहा है, मतलब कि दूसरे देश से जब तक अप्रूवल नहीं मिलेगा तो कैसे जाएंगे आदमी लोग, है कि नहीं। तो वो भी देश तो कहना चाहिए कि हाँ भाई हमारे देश में आने के लिए फ़्लाइट का परमिशन, जब तक परमिशन नहीं देंगे तो कैसे जाएंगे फ़्लाइट। लेकिन हो सकता है अभी तो एक नया वायरस आ, आ चुका है, हो सकता है कि फ़्लाइट फिर से लेट सेट हो जाए फ़्लाइट खुलने में, इंडिया इंडिया से सऊदी अरब रेगुलर फ़्लाइट। लेकिन चलिए अच्छा हुआ, जो भी हुआ अच्छा ही हुआ। सऊदी गवर्नमेंट तो कम से कम तो परमिशन तो दे दिया है। तो यही है वैक्सीन से रिलेटेड जो तवक्कलना के बारे में बताया जा रहा है। तो मतलब कि पकड़ के चलिए, अगर आप सऊदी अरब में पहुंचेंगे तो आपको तीसरा डोज वैक्सीन का लगवाना ही होगा। अगर आप पहुंच गए हैं तो अच्छी बात है। अगर आप आ, बहुत ऐसे लोग हैं जो सऊदी अरब से आना भी चाहते हैं, तो भाई उनको मैं हर एक वीडियो में बताता हूँ कि आप सऊदी अरब से आना चाहते हैं तो तीसरा वैक्सीन लगा के ही आए, क्योंकि आप लोगों को पता ही है कि सऊदी गवर्नमेंट की तरफ से आ, कभी भी कुछ भी अनाउंसमेंट हो जाता है, मतलब कि ये हो जाता है वैक्सीन के बारे में जो बोल दिया जाता है वो हो जाता है। मतलब ये कि अगर आपने जो लोग दो वैक्सीन लगाए हैं उनको अब जो है नहीं चढ़ने दिया जाएगा फ़्लाइट में, ये सब भी बोला जाता है। और बहुत ऐसे लोग ना हो कि जो लोग वैक्सीन तीसरा डोज नहीं लगाए उनके लिए डायरेक्ट फ़्लाइट में जाना ही बंद हो जाए।
तो ये बोला जाता है तो ये है।
अब तो जो लोग बहुत ऐसे लोग हैं जो दो ही वैक्सीन लगाए हैं, लेकिन भाई आ रहे हो तो तीसरा डोज वैक्सीन का लगा के ही इंडिया से और सऊदी से इंडिया आने का कोशिश करिए, या फिर सऊदी से जाने का भी कोशिश करें। लेकिन जो लोग वैक्सीन इंडिया में दोनों डोज लगा लिए हैं वो लोग को लिए भी पाँच दिन का ही क्वारंटाइन सऊदी अरब में होएगा। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में नई जानकारी के साथ।